हेलो फ्रेंज मैं सिखा आपका यूटूब चैनल पर स्वाथ करते हूँ आज आम मनाएंगी खटी मीडी चटने सबसे पहले हम कच्चा आम लेंगे आम को दो कफ फिर्ची लेंगे आम को हमने छील लिया है आम सलका चिपक रहा है तो उसे पानी से दो लेंगे फिर एक तौवल लेंगे आम को हम गीला ग्रेट नहीं करेंगे इसे अच्छे से तौवल से सुखा लेंगे आम को हम पानी से अच्छी तरह साफ कर लेंगे आम को तौवल से अच्छे से सुखा लेंगे दिया जए इसमें जरावी गीला पान नहीं रहना चाहिए वर्ना चटनी खराव हो जाएगी अब आम को ग्रेट करेंगे झाल को झाल जाएगी बोड़ाख लेंगे है अच्छे सा ले एम्लाशब खरावीla एम आमेना जरीघ हमने आम को ग्रेट कर लिया है अब हम कड़ाई लेंगे गैस को ओन करेंगे कद्दुकस कियो है कच्छे आम को सीधे कड़ाई में डाल देंगे अब इसमें एक कप चीनी डालेंगे आप अपनी स्वादनों साथ चीनी कम या जादा कर सकते हो इसको लगाता चलाते रहेंगे जब तो चीनी मेल्ट ना हो जाए देखिए चीनी मेल्ट हो चुकी है अब इसमें एक छोटा चम्मच सपेद नमक एक छोटा चम्मच काला नमक एक छोटी चम्मच पिसी होई लॉन एक छोटी चम्मच पिसी होई काली मेर्च हमने सब चीनी को डाल दिया है अब इसे अच्चे से पकने देंगे आप चाहो तो लालमिश पाउडर भी डाल सकते हो चीनी मेल्ट हो चुकी है अब इसे अच्चे से पकने देंगे ये आपस में चुपकने लगा आए इसे थोड़ा और चलाएंगे देखिए जब इस तरीके से उठने लगे अब इसे थन्डा होने देंगे देखिए थन्डा होने पर कितना गाड़ा हो गया है अब इसे कांच के जार में भड़ लेंगे द्यान रहे जार कांच का होना चाहिए प्लास्टिया किसी और मैटेरियल का नहीं बढ़ना इससे चटनी खराब हो सकती है इसके बाद हम इसे फ्रीज में स्टोर करेंगे द्यान रहे कांच के जार में किसी भी तरीके की नमी नहीं होनी चाहिए जार को पहले कपड़े से पहुंच कर ही चटनी वरेंगे और चटनी निकालने के लिए भी चमच में कोई नमी नहीं रहनी चाहिए इसे हम फ्रीज में रखका तीन मैने तक इस्तेमाल कर सकते हैं गुरों में अक्सा बच्चे सब्जी के लिए मना करते हैं आप बच्चों को रोटी पर चटनी लगा का रॉल करके देख सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब करना ना बूलें